पुल्वावा में सुरक्षा बलों की बड़ी छाप इमारी इस वक्त चल रही है। सुरक्षा बलों का एक बहुत बड़ा अभियान इस पूरे पुल्वामा सेक्टर में की आखर कैसे 200 से 300 किलो आई-ई-डी के साथ इस शक्स ने इस घटना को अंजाम दिया और इस सब वहाँ पर करने में छिपा कर करने में वो काम्याब रहा या फिर कुछ ऐसे लोग थे जो इसका साथ दे रहे थे, साज़िश का हिस्सा थे, ये चाहपेमारी के जरीए सुरक्षा बल उस पूरे इलाके में सुरक्षा अभियान के जरीए पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं, इस बीच सभी खास बेमान हमारे साथ बने हुए हैं जिन से हम बाच्चीत कर रहें, आप सिंग साहब उनकी बात पर याक्ट भी करना चाह रहे थे जिसमें वो कह रहे थे कि सेना को अनुशासन में रहे कर कारवाई करनी चाहिए और दूसी महत्वपूर्ण बात की लोजिस्टिकल सपोर्ट मतलब आसपास के गाउं लगबग 10-15 किलोमेटर दूर पर यादल हमर्डार का गाउं था जिसने यात्मगाती हमला किया है कौन-कौन थे जो उसकी मदद कर रहे थे इसा है मैं सुसान सरीन साब को और चुकी वो सीकूरिटी मिसले सक है और पूरे देश को यह आस्वस्त करना चाहता हूं कि हमारी सीकूरिटी फोर्सेज में डिसिक्लिन की कोई कमी नहीं है और वो कभी भी अपने काम में इस तरह का एक्शन नहीं लेते जो जायज न ठहरा जा मैं आज आपके माध्यम से ये बताना चाहता हूं और जुडीशियरी को भी कहना चाहता हूं कि कृपया फोर हेवन सेक जो सिकूरिटी फोर्सेज हैं उनके खिलाफ चल रही एक मुहीम को आप सह न दीजिए उसको रोकनी कोशिस कीजिए क्योंकि जो भी वो कर रहे हैं वो देश हित में कर रहे हैं दीजिए करण तक रहे हैं और उसकेप्ट करना हमारी जिम्मेवणी होती है चाहे वो जनता हो चाहे वो जुडी शिरी हो । चाहे अड्मिस्टेशन हो पंजाब का प्रब्लम हम लोगोंने सौल्ब किया और उस पर हम लोगोंने काबू पाया इसका ये बहुत सटीक उदारन है चुकि वहाँ पर जो सरकार थी उसने कोलेटरल डामेज को एकसेप्ट किया और सिकुर्टी फोर्सेज को फ्रीडम दिया कि वो काम करें और उन्होंने करके दिखाया तो सुसांत सरीन साहब से मैं यही कहना चाहूंगा कि आप आस्वस्त रहें सुकुर्टी फोर्सेज प्रीडम पर कभी भी कोई गलत काम करने के लिए तैयार नहीं होगी और मैं एक चीज और कहना चाहता हूं वो यह है कि एक्सटर्णल अफेर्स मिनिस्ट्री शुट गो ओल आउट शुट गो ओल आउट टू आइसोलेट पाकिस्तान एक उनका अलग मुहीम चलना चाहिए स्कुर्टी फोर्सेज का अलग मुहीम चलना चाहिए देश द्रोह क्य कहेंगे हम आज तक नहीं बता पाए हैं दुन्या देज्रों कर रहे हैं यह पता लगाने के लिए कि आदिल एहमद डार ने किस कि कि मदद ली और क्या यहां पर ऐसे कोई सेल्स कह लीजे आतंकी कह लीजे हैं अश्रफ अंजिना दरसल कल शाम से ही जब यह हमला हुआ था उसके बाद लगातार पलवामा और उसके आसपास इलाकों में पंदरा गाओं में सुरक्षा बलूं का एक तलाशी अव्यान शुरू हुआ था क्यूंकि पुलिस के पास इंटिलिजिन्स डिपार्टमेंट हैं सी आईडी है कई सारे कड़िया होती हैं जो पुलिस को खबर होती है उसी के चलते जो अभी की खबर है दो गाओं से पांच यूकों को गिरिफतार किया गया है डिटेंड किया गया है पुलिस की तरफ से और उनसे पूछ ताश की जा रही है क्यूंकि इस हमले को काफी गंबिरता से लग गई थी उसी के तहट कई गाउं में कई लोगों को उठाया गया था जो सर्वलन्स पे होते हैं सुरक्षा अजेंसियों के और पुलीस के उनमें से पांच यूकों को गिरिफ्तार किया गया है उनसे पूश्टाश की जा रही है अलग-अलग पुलीस स्टेशनों में खास से गाड़ी लाई गई कहां उसमें स्पोटक बरा गया और फिर जो बाकी मददगार इस पूरे हमले को अंजाम देने में थे वो कौन-कौन थे बिल्कुल अश्रफ आप बने रहे हैं हमारे सा जानकारी लेते रहेंगे सुशान सरीन जी और सिंग साब दोनों हमारे साथ पूर्न स्वतंत्रता दे दी गई है